Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप एक मदर हैं या मदर बनने वाली हैं तो इस चैनल पे आपको मदर सेंट्रिक की बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जो मैं धीरे धीरे सीख रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ हर थर्सडे और Saturday. So make sure you subscribe the channel and press the bell icon. Title देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आ, ये वीडियो है ओल्ड वाइफ टेल्स। कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं अपनी pregnancy के टाइम पे अपनी लुक्स के अकॉर्डिंग ये चीज़ देखूंगी कि वो जो दादी नानी वाली जो बातें होती हैं वो मेरी pregnancy में कितनी सही या गलत रही। स्टार्टिंग से ही मेरे दिमाग में कभी ये नहीं रहा कि मुझे लड़का होना चाहिए या लड़की होनी चाहिए, बट हमेशा से एक क्यूरोसिटी सी रही थी आ, कि मैं सब कुछ पिंक में लूँ या सब कुछ ब्लू में लूँ, because मेरी पहली pregnancy थी। मैं आ, अपने बेबी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी छोटी छोटी क्यूट क्यूट चीज़ें लेने के लिए। मैंने जो सबसे पहली ड्रेस ली थी वो भी पिंक कलर का आ, पूरा एक सूट था, बेबी सूट था। और to be very honest with you, मेरे मुंह से कभी ये नहीं निकला थ्रू आउट my pregnancy कि मेरा बेटा होगा। हमेशा ये निकला कि मेरी बेटी होगी, मेरी लड़की होगी, आ, मेरी परी होगी। सो, मैं कहीं ना कहीं ये चीज़ चाहती थी कि मेरी लड़की हो पहले। सेकंड में भी लड़का हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ मेरी प्रेफरेंस लड़कियों की थी क्योंकि लड़कियां बहुत क्यूट होती हैं। हृदयांशी बहुत क्यूट है, टचवुड नज़र ना लगे। और मेरे को उसके लिए हेयर बैंड्स ख़रीदना, उसके लिए छोटे छोटे क्लिप्स लेना, अभी क्लिप्स मैं लगा नहीं पा रही पर मैंने बहुत सारी कलेक्शन बना रखी है। और उसके छोटे छोटे क्यूट से कपड़े जो बहुत ही कलरफुल होते हैं, लड़कों के कपड़ों में इतनी वैरायटी कभी नहीं होती। सो, मुझे ये जो मेरे चाव थे ये मेरे को पहले लड़की के साथ पूरे करने थे। सो, इसलिए मैं चाहती थी लड़की हो। यहाँ मैं डिस्क्लेमर दे दूँ, मैं कुछ आ, ये अपनी तरफ से बातें नहीं बोल रही, आपको यूट्यूब पे बहुत ऐसी वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें कुछ ऐसे पैरामीटर्स डिसाइड हैं जिनकी वजह से आप ये सॉर्ट ऑफ अंदाज़ा लगा सकते हो कि बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल। तो आज मैं अपनी pregnancy को एग्जाम्पल लेके वो सारे पैरामीटर्स के बारे में बात करूँगी। सो, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला पॉइंट है लीनिया नाइग्रा। ये एक लाइन होती है जो वर्टिकली हमारे पेट पे होती है। अगर ये आपकी नेवल से नीचे है तो बोला जाता है कि लड़की होती है, और ये पूरी आपके चेस्ट तक टच कर रही है तो बोलते हैं कि लड़का होता है। ये मेरे केस में बिल्कुल गलत है। आ, मेरी डॉटर हुई है और ये जो लाइन थी वो बिल्कुल मेरे पूरे पेट पे थी। दूसरी जो ओल्ड वाइफ टेल है वो है कैरिंग हाई और लो, यानी ये बोला जाता है कि अगर आपका जो स्टमक एरिया है वो बिल्कुल थोड़ा ऊपर की तरफ है, उसका खिंचाव ऊपर है तो आपका बेबी बॉय होगा, और नीचे की तरफ है तो बेबी गर्ल होगी। ये मेरे केस में बिल्कुल ठीक है। मेरा जितना भी जो पेट का जो देखता था वो ये देखता था कि एप्पल की शेप का पेट है और वो सारा नीचे की तरफ था।
सो, मेरे केस में ये ओल्ड वाइफ टेल बिल्कुल ठीक है। तीसरा भी इसी से जुड़ा हुआ है, शेप ऑफ योर बम्प। मैंने आपको भी बताया कि एप्पल की तरह मेरा पेट लगता था जो बिल्कुल बाहर बाहर था और मेरी पूरी बॉडी पे कहीं पे भी फ़ैट स्टोरेज नहीं हुई। ये मेरे केस में बिल्कुल गलत रही क्योंकि मेरे को सब बोलते थे कि तुम्हारा बेबी बॉय है बट बेबी गर्ल है। अगला मेरा पॉइंट है मूडी वर्सेस मेलो। कहा जाता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा थ्रू आउट अपनी pregnancy मूडी या मूड स्विंग्स आपके ज़्यादा होते हैं तो बेबी गर्ल होती है, और आप बहुत खुश खुश रहते हो, सब कुछ हैप्पी हैप्पी रहता है तो बेबी बॉय होता है। ये चीज़ मेरे केस में बिल्कुल सही रही है। मैं बहुत बहुत ज़्यादा मूडी हो गई थी, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता था, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता था। आ, मैं बहुत ज़्यादा मेरे मूड स्विंग्स से होने लग गए थे और रीज़न कुछ भी नहीं होता था। बस इस चीज़ में बहुत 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 बड़ा सपोर्ट रहा है मेरे हस्बैंड का। उन्होंने मुझे थ्रू आउट माई pregnancy झेला है एंड <clears throat> सारे मेरे नखरे उठाए हैं। अगला पॉइंट है मॉर्निंग सिकनेस। मॉर्निंग सिकनेस या नोजिया, ये कहा जाता है कि अगर लड़की है तो आपको मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज़्यादा रहती है और थ्रू आउट pregnancy रहती है, और अगर लड़का है तो या तो बीच में होती है या सिर्फ थोड़े टाइम के लिए होके फिर ख़त्म हो जाती है आपके सेकंड ट्राइमेस्टर में। मेरे साथ ये ओल्ड वाइफ टेल बिल्कुल गलत रही है बिकॉज़ मेरे को सिर्फ फोर्थ मंथ तक ही नोजिया वगैरह हुआ था और ज़्यादा भी नहीं हुआ था, बट हाँ ठीक है, कंपैरेटिवली मेरे को थ्रू आउट माई pregnancy इतनी कोई दिक्कत नहीं हुई, बट मेरी डॉटर है इसलिए ओल्ड वाइफ टेल मेरे साथ गलत है। अगली ओल्ड वाइफ टेल है the feel and touch of your skin. कहते हैं कि लड़कियां आपकी सारी खूबसूरती ले लेती है और लड़के आपको खूबसूरत बनाते हैं। ये एक प्रेग्नेंट लेडी को बोला जाता है, इसके पीछे क्या लॉजिक है मुझे तो समझ नहीं आता, बट हाँ आ, मेरी थ्रू आउट माई pregnancy मेरी स्किन थोड़ी बहुत ड्राई ज़रूर रही है और उसके बाद जब मुझे कोलेस्ट्रेटिस हो गया उसके बाद तो मेरी हालत ही ख़राब हो गई थी। बट मैं इस चीज़ में फिफ्टी फिफ्टी एवरेज अपना मानूंगी कि मेरा ना ज़्यादा ग्लो करा पर मुझे एक्ने भी नहीं हुई। जैसे बोलते हैं कि जब लड़की होती है तो आपके फेस पे बहुत एक्ने होती है, आपकी स्किन बहुत ड्राई हो जाती है एंड आपको बहुत ज़्यादा स्किन में पिगमेंटेशन वगैरह कुछ हो जाती है। मुझे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बट मेरे को इतना एक pregnancy का ग्लो भी नहीं आया कि किसी ने मुझे देखा और, और मेरे को मेरे को कमेंट करा ओ you are glowing and all. तो मेरे साथ ये फिफ्टी फिफ्टी मामला रहा है। अगला ओल्ड वाइफ टेल है कोल्ड फीट। कहा जाता है अगर आपके पैर बहुत ज़्यादा ठंडे रहें तो आपको बेबी गर्ल होगी और आपकी बॉडी के कंपैरिजन में आपके पैर वार्म हैं तो आपको बेबी बॉय होगा। ये मेरे केस में बिल्कुल ठीक रहा है क्योंकि मेरे पैर अक्सर बहुत ठंडे रहते थे दिसंबर के महीने में भी, और मेरी डिलीवरी से जस्ट पहले भी मुझे होता था मेरे पैर ठंडे हो रहे हैं। सॉक्स वगैरह पहनने के बाद भी मुझे कभी ऐसा फील नहीं हुआ कि मेरे को थोड़ी वार्मनेस सी फील हो रही है। अगला पॉइंट बहुत ज़्यादा ही फ़नी है और मेरे केस में सही भी है।
अगला पॉइंट है पार्टनर का वेट लूज़ हो रहा है या गेन हो रहा है। सो, कहते हैं कि अगर वेट गेन हो रहा है तो गर्ल है और वेट लूज़ हो रहा है तो बॉय है। वेट गेन हुआ है मेरे हस्बैंड का, ऐसी बात नहीं है, बट इसके पीछे ये भी रीज़न था कि हमारी लाइफस्टाइल इतनी सेडेंट्री हो चुकी थी कोविड की वजह से, लॉकडाउन की वजह से। बट इस टाइम पे मैं इस ओल्ड वाइफ टेल को सच मान सकती। अगली ओल्ड वाइफ टेल है कलर ऑफ योर यूरिन। मैं इस चीज़ को बीइंग एन आयुर्वेदिक स्टूडेंट थोड़ा सा डिनाई करती हूँ, बिकॉज़ कलर ऑफ यूरिन में भी आपका इसलिए नहीं होता चेंज बिकॉज़ लड़का है या लड़की है, शायद से मैं कंफर्म नहीं हूँ, मुझे ये चीज़ नहीं लगती इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बल्कि इसलिए होता है कि आपकी बॉडी हाइड्रेट है या डिहाइड्रेट है या आपको कोई यूरिन इन्फेक्शन तो नहीं है। मेरे साथ ऐसा कुछ रहा नहीं कि नॉर्मल से मेरे को कोई ज़्यादा दिक्कत हुई हो या कुछ कलर में चेंज आया हो, तो ये मेरे लिए न्यूट्रल है। वैसे जो ओल्ड वाइफ टेल है वो ये कहती है कि अगर आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर में यूरिन येलो आता है हमेशा तो आपको बेबी बॉय है, और अगर आपका जो नॉर्मल कलर है वो आता है तो बेबी गर्ल है। इसके बाद जो अगला पॉइंट है वो है चाइनीज़ कैलेंडर। ये मैंने ट्राई नहीं करा, ये पॉजिटिव या नेगेटिव मैं नहीं बता पाऊँगी बिकॉज़ मेरे को ये चाइनीज़ कैलेंडर वाला कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया। बाकी अगर आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगली जो ओल्ड वाइफ टेल है वो है आपके बालों के बारे में, यानी आपके बाल ज़्यादा झड़े हैं या आपके बाल ज़्यादा टूटे हैं तो आपको बेबी गर्ल है, और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा शाइनी, अच्छे और बहुत ज़्यादा बम्पी और हैवी हो गया तो आपको बेबी बॉय है। थ्रू आउट pregnancy मेरा हेयर लॉस बहुत ज़्यादा हुआ है, ये केस में ये ओल्ड वाइफ टेल मेरे लिए बिल्कुल ठीक है। इसके ऊपर आ, मैं अभी भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ। जो अगला पॉइंट है वो है बेबी का हार्ट रेट। जब आ, मैं कंसीव करा था मैंने तो मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखती थी कि अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट से ये कैसे पता चले कि बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है। मेरी अब तक की जितनी अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंग मेरी बेबी गर्ल ही थी, क्योंकि वो 140 से अबव ही थी, 140 के बिलो एक या दो रिपोर्ट्स थी, वो भी सेकंड ट्राइमेस्टर में जब मुझे जस्ट कोविड हुआ था उसकी रिकवरी के बाद। आ, मुझे pregnancy के बीच में कोविड भी हो चुका है और मैंने बहुत हेल्दी तरीके से कोविड को रिकवर कर लिया था। मेरे चैनल पे वीडियो है, आप वो देख सकते हैं। ये ओल्ड वाइफ टेल भी मेरे केस में बहुत ज़्यादा सही है क्योंकि मेरी बेबी गर्ल है और मेरे हमेशा हार्ट रेट जो रहता था हर अल्ट्रासाउंड में वो रहता था 140 से ऊपर। अगली जो ओल्ड वाइफ टेल है ये है पेंडुलम टेस्ट। इसमें क्या होता है कि आप अपनी जो रिंग होती है आप उसे अपने पेट पे एक धागे से बांध के मूव करते हो। अगर वो सर्कुलर मोशन में है तो बेबी गर्ल होती है और अगर वो साइड टू साइड मूव कर रहा है तो बेबी बॉय होता है। फ्रैंकली स्पीकिंग ये मैंने नहीं करा इसलिए इसके बारे में नहीं बता सकती। अगर आप में से किसी ने ये पेंडुलम टेस्ट करा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मैं बहुत ईगर होंगी इस चीज़ को जानने के लिए कि ये ओल्ड वाइफ टेल किस किस के केसेस में सच है या नहीं। अगला जो पॉइंट है ये थोड़ा सा फ़नी है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये अपने हाथ में होती है चीज़। वो पॉइंट है कि अगर आप अपनी थ्रू आउट pregnancy बहुत ज़्यादा लेज़ी फील कर रहे हो तो बेबी गर्ल है, और बहुत ज़्यादा एक्टिव फील कर रहे हो तो बेबी बॉय है। टू बी वेरी ऑनेस्ट ना मैंने बहुत ज़्यादा लेज़ी फील किया। जब तबीयत ख़राब है, नौशिया ज़्यादा है तो पूरे दिन पड़े रहो, कोई दिक्कत नहीं है। पर जब मैं फ़्रेश हूँ, ठीक हूँ, तो मेरा कभी ऐसा मन नहीं करा कि मैं बस लेटी रहूँ, कोई काम ना करूँ। पोस्ट कोविड मेरा कुछ दिन ऐसे ज़रूर गए थे, बट वो हेल्थ इश्यूज़ की वजह से गए थे। फिर कोलेस्टेटिस हो गया तो पूरी पूरी रात नींद नहीं आती थी एंड अगले दिन सुबह सोते थे। सो, ये सारी चीज़ें हटा कर अगर मैं बात करूँ सो मेरे को ये चीज़ ऐसी नहीं लगती, क्योंकि बिकॉज़ लॉकडाउन नहीं होता या हमारी मेड्स आ रही होती तो हम थोड़ा लेजीनेस फील कर सकते थे। मैंने पूरे टाइम में अपने पूरे नौ महीने के टाइम में आ, हमारी मेड नहीं लगी तो झाड़ू पोछा, घर का काम सब कुछ हम नहीं करा है, और जिसमें मेरी भी फुल कंट्रीब्यूशन रहती थी। वेट्स नहीं उठाए मैंने, बाल्टियाँ उठा के या चीज़ें इधर उधर नहीं उठाई मैंने, बट मेरा कंट्रीब्यूशन पूरा रहा है। सो, मुझे ऐसा नहीं लगा कि मेरी बेबी गर्ल है इसलिए मैंने लेज़ी फील करा या शायद किसी का बेबी बॉय है उसे एक्टिव फील करना चाहिए। ये अपनी हेल्थ के ऊपर, हमारी सर्कमस्टांसेस के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करता है। बाकी ठीक है, मेरे केस में ये ओल्ड वाइफ टेल सही रही। सो, ये थी कुछ ओल्ड वाइफ टेल्स, और आप भी अपनी कुछ ऐसे ओल्ड वाइफ टेल्स मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कर सकते हैं कि आप में से कितनों के साथ ये सारी चीज़ें हुई हैं और ये ठीक हैं कि नहीं। और आई होप आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी ये वीडियो। अगर लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपको हर थर्सडे और सैटरडे यहाँ पे एक यूज़फुल मदर सेंट्रिक वीडियो मिलेगी। तब तक के लिए thank you so much and bye.